Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं B Com 4th sem Advanced Accounting, जिसमें आज हम नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, that is Valuation of goodwill. चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी, सबसे पहले goodwill होती क्या है? goodwill जो है किसी भी बिजनेस का एक एसेट है। कौन सा एसेट है? इनटेंजिबल एसेट है। goodwill जो है किसी भी बिजनेस की परचेज की हुई हो सकती है और सेल्फ जनरेट की हुई हो सकती है। कब कहेंगे कि किसी बिजनेस की goodwill है? हम तब कहेंगे किसी बिजनेस की goodwill है जब उसके ओल्ड कस्टमर्स उसके पास आ रहे हैं। ठीक है जी, जब एक कस्टमर एक से ज़्यादा बार एक ही दुकानदार के पास जा रहा है, एक ही बिजनेसमैन के पास जा रहा है, it means उसने कुछ अच्छी क्वालिटी की प्रोडक्ट दी है या उसने प्राइस सही रखा है या वो टाइम पे चीज़ों की डिलीवरी दे रहा है, तो it means कि उसकी, अ, कस्टमर के नज़रों में उसकी एक इमेज बन गई है, that is called goodwill. वो कस्टमर उस बिजनेसमैन के पास खुद तो जाएगा ही जाएगा, दूसरों को भी लेके जाएगा। तो goodwill एक इंटेंजिबल एसेट है जो कि किसी भी बिजनेस की इनकम जनरेट करने में हेल्प करता है। ठीक है जी, goodwill एक तरह की अट्रैक्टिव फोर्स है, जैसे मैंने अभी बताया, विच ब्रिंग्स इन कस्टमर। ठीक है, तो, अ, goodwill को कंसीडर करने के लिए हमें बिजनेस की टाइप को कंसीडर करना होगा और टाइप ऑफ कस्टमर्स को कंसीडर करना होगा। तो goodwill जो है वो लोकेलिटी की वजह से हो सकती है, ठीक है, बिजनेस, अ, प्रोडक्ट की क्वालिटी की वजह से हो सकती है और, अ, जो terms and conditions of business के रिगार्डिंग हो सकती है। ठीक है, तो किसी, अ, ठीक है जी, यही चीज़ है, कस्टमर उसको एक्सेप्ट कर रहा है, वो लोकेशन उसके लिए अच्छी हो सकती है, क्वालिटी हो सकती है, प्रोडक्ट प्रॉफिटेबल हो सकता है, उसका प्रोडक्शन करने का मेथड सही हो सकता है। ठीक है, तो जो goodwill है वो कहाँ से अराइज होती है? goodwill हमेशा अराइज होती है रेपुटेशन से, रेपुटेशन ऑफ बिजनेस से। ठीक है जी, और उससे होता क्या है कि कस्टमर उसी दुकानदार के पास जाता है जिससे उसको ज़्यादा प्रॉफिट्स होते हैं। अगर हम कहें कि goodwill की फीचर्स क्या है, goodwill की पहली फीचर ये है कि goodwill को हम बिजनेस के साथ ही सेल कर सकते हैं, अकेली goodwill कभी भी सेल नहीं हो सकती। ठीक है, ठीक है, तो अकेली goodwill नहीं, जैसे एक्स एंड कंपनी का नाम चल रहा है, बहुत ज़्यादा उस एरिया में नाम चल रहा है। अब अगर किसी को ये कहें कि इसकी goodwill जो है वो सेल हो जाए, नहीं, जब हम, अ, एक्स एंड कंपनी का बिजनेस सेल करेंगे तो उसका नाम भी साथ में सेल करेंगे, तो मीन्स goodwill सेल होगी। goodwill हमेशा बिजनेस के साथ सेल होगी, अकेली goodwill कभी भी सेल नहीं होगी।
अब गुड, goodwill तभी वैल्यूएबल होगी अगर हम इसे एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर नहीं कर सकते तो उसकी वैल्यूएशन भी नहीं होगी। मार्क, ठीक है, कोई बहुत अच्छा सर्जन है जिसका उस एरिया में या अदर एरियाज में भी नाम है, ठीक है, अब इस सर्जन की जो क्वालिटी है वो हम सेल नहीं कर सकते तो उसकी वैल्यूएशन करनी भी मुश्किल हो जाती है। ठीक है, goodwill जो है नॉन फिजिकल वैल्यू है। ठीक है जी, goodwill की एग्जैक्ट कोई कॉस्ट नहीं होती, ये टाइम टू टाइम चेंज होती रहती है। ठीक है, और ये किस पे डिपेंड करती है? वैल्यूअर की जजमेंट पे डिपेंड करती है, वो इसकी वैल्यूएशन किस तरह से करता है। और goodwill की वियर एंड टीयर नहीं होती है, क्यों? क्योंकि ये इंटेंजिबल एसेट है। ठीक है, और कई बार तो ये मतलब एप्रिशिएट होती है डेप्रिशिएट होने की बजाय। goodwill दो तरह की होती है, एक है परचेज goodwill, ठीक है, और दूसरी नॉन परचेज। दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस ये है कि जैसे मैंने ट्यूशन क्लासेस शुरू की हैं, ठीक है जी, अगर मैंने ट्यूशन क्लासेस खुद शुरू की हैं और मार्केट में, ठीक है जी, मेरा जो है नेम बन गया, ठीक है, कि जो एक्स एंड ये एक्स ट्यूशन सेंटर है, यहाँ पे अच्छी ट्यूशन्स हो रही हैं, वहाँ पे स्टूडेंट्स आ रहे हैं, तो वो होगी सेल्फ जनरेट goodwill. मैंने अपनी goodwill खुद जनरेट की है। अगर ऑलरेडी कोई एक्स ट्यूशन सेंटर चल रहा था, मैंने वो सेंटर परचेज कर लिया और वहाँ पे उसी नाम पे मैंने ट्यूशन्स करनी शुरू कर दी, तो उसे परचेज्ड goodwill कहा जाएगा, क्योंकि मैंने ये नाम खुद नहीं बनाया, मैंने किसी का बना बनाया नाम खरीदा है। ठीक है, तो उसे परचेज्ड goodwill कहेंगे। ठीक है, ये ज़्यादातर प्रोफेशन के केसेस में होती है। ठीक है, ये कब अराइज होती है? जब हम बिजनेस को परचेज करते हैं, ये परचेज ट्रांजैक्शंस में रिफ्लेक्ट की जाती है। और इसकी जो कॉस्ट है वो किस पे डिपेंड करती है? फ्यूचर प्रॉफिट्स पे डिपेंड करती है। और जो सेल्फ जनरेट होती है ये इंटरनल जनरेट होती है, इसकी कोई कॉस्ट नहीं होती, it is ये सब्जेक्टिव जजमेंट पर डिपेंड करती है। ठीक है जी, अब goodwill और डेप्रिसिएशन दोनों में क्या डिफरेंस है? डेप्रिसिएशन हमेशा फिक्स एसेट पे चार्ज की जाती है, पर goodwill क्या है? goodwill एक इंटेंजिबल एसेट्स है, तो इसकी वियर एंड टीयर नहीं होती, तो इस पे डेप्रिसिएशन भी नहीं होती। और goodwill की खास बात ये है कि ये फ्लक्चुएट होती रहती है।
ठीक है, कभी किसी की goodwill बढ़ सकती है और कभी कम भी हो सकती है। कम कब होगी? जब कोई कॉम्पिटिटर ऐसा आ गया जो मतलब कि इस आ, उससे आगे निकल गया। एक्स का बहुत नाम था अपने एरिया में, अब वाई एंड कंपनी आ गई तो उससे क्या होगी, एक्स की goodwill कम होगी। या वाई एंड कंपनी आ गई, उसका प्रोडक्ट अच्छा नहीं था या वो ऑलरेडी चल रही थी, वो बंद होगी, इसकी goodwill बढ़ गई। goodwill जो है फ्लक्चुएट होती रहती है, हम ये नहीं कह सकते कि goodwill जो है वो उसकी वियर एंड टीयर हुई है। goodwill की क्लासेस लोकल भी हो सकती है। लोकल कैसे होगी? जैसे किसी अपने मार्केट में, ठीक है, किसी का मतलब जैसे चंडीगढ़ में सेवनटीन्थ सेक्टर है जी, वहाँ पे कोई भी शॉप होगी तो वहाँ पे जो है आ, हमें वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स मिलेंगे, तो वो क्या होगी, लोकल goodwill. उस लोकेलिटी की वजह से अगर goodwill आ रही है तो उसे हम लोकल goodwill कहेंगे। और वहाँ पे जितनी भी शॉप्स होंगी ना, उनकी वैल्यू अदर एरिया की जो शॉप्स है उससे ज़्यादा होगी। तो क्यों? क्योंकि वहाँ पे पता ही है कि goodwill है ही है उस एरिया की, और वहाँ पे शॉप होगी तो वो चलेगी चलेगी। Then आगे पर्सनल रेपुटेशन, किसी पर्सन की अपनी स्किल, ठीक है, जैसे इसमें प्रोफेशनल्स ज़्यादा होते हैं, कोई भी अकाउंटेंट हो सकता है, कोई ट्यूटर हो सकता है, कोई डॉक्टर हो सकता है, कोई वकील हो सकता है, उसकी पर्सनल स्किल की वजह से अगर goodwill अराइज हो रही है। Then आ गया गुड सोल्ड, ठीक है, कोई पर्सन है वो हमेशा अच्छी क्वालिटी की चीज़ बेचता है, चीज़ का रेट चाहे ज़्यादा हो बट उसकी क्वालिटी वो कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, तो उस वजह से भी goodwill हो सकती है। अब हमें पता है कि वो क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, तो इवन then हम उसको जो नॉर्मल प्राइस है उससे दस रुपये ज़्यादा देने को भी तैयार हैं, क्योंकि उसकी रेपुटेशन है, उसकी goodwill है। goodwill क्यों है? Because of the quality of product. Absence of competition की वजह से भी goodwill हो सकती। एक एरिया में एक ही दुकान है, हमें उसी के पास जाना है और कोई दुकान है ही नहीं है, तो वो होगी एब्सेंस ऑफ कंपटीशन। ठीक है, अब हमने goodwill की वैल्यूएशन करनी है, तो कब करने की ज़रूरत पड़ती है? जब हम कोई भी बिजनेस सेल करते हैं या परचेज करते हैं, या हम कंपनीज को अमलगमेट करते हैं, या जब हमने वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स करनी है ना, तब भी हमें वैल्यूएशन ऑफ goodwill की ज़रूरत है। इसके अलावा जब हमने टैक्स कैलकुलेट करना है तो goodwill कैलकुलेट करनी है, या जब हमने कंसोलिडेशन करनी है तो goodwill कैलकुलेट करनी है, या जब गवर्नमेंट ने बिजनेस टेक ओवर करना है।
हाँ जी, अब हमारा पॉइंट है रिकॉर्डिंग ऑफ goodwill या circumstances for valuation of goodwill. Goodwill हम किन केसेस में वैल्यूएट करते हैं। वैसे तो कोई भी बिजनेस है उसको पता है कि मुझे नॉर्मल से ज़्यादा प्रॉफिट हो रही है, it means कि उसकी goodwill अराइज हो चुकी है, बट कोई भी बिजनेस इसकी goodwill को वैल्यूएट नहीं करता। तो फिर कब वैल्यूएशन करता है? जब हम सोल ट्रेडर की बात करते हैं तो सोल ट्रेडर तब goodwill की वैल्यूएशन करता है जब उसने अपने बिजनेस को सेल करना होता है या उसने कोई नया पर्सन एडमिट करना होता है, मीन्स पार्टनर, उसको पार्टनरशिप में कन्वर्ट करना होता है, समझ के, then वो goodwill की वैल्यूएशन करता है। जब पार्टनरशिप की बात करते हैं तो जब उन्होंने अपनी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज करनी है या किसी नए पार्टनर ने आना है या पुराने ने छोड़ के जाना है, रिटायरमेंट हो गई है या किसी की डेथ हो गई है, ठीक है, या दो फर्म्स को अमलगामेट किया गया, मीन्स दो फर्म्स को मिला के एक नई फर्म बनाई गई है, तो goodwill की वैल्यूएशन होगी। अब कंपनी के केस में goodwill की वैल्यूएशन कब होगी? कंपनी के केस में जो goodwill की वैल्यूएशन करनी है जब कंपनी अपना बिजनेस किसी दूसरी कंपनी को सेल करती है, ठीक है, या स्टॉक एक्सचेंज में कोटेशन चाहिए वो नहीं है, ठीक है, या लार्ज जो है शेयर्स कंपनी के खरीदे जाने हैं या बेचे जाने हैं, ठीक है, या कंपनी ने अपनी जो प्रीवियस goodwill है उसको राइट ऑफ कर दिया, ठीक है, या कंपनी जो है किसी दूसरी कंपनी के द्वारा टेक ओवर की गई है, या कोई अपना उसका बिजनेस खरीदना चाहता है, ठीक है, या कंसोलिडेशन हुई है, तो किसी भी कंपनी के goodwill की वैल्यूएशन की जाएगी। हाँ जी, फैक्टर्स टू बी कंसिडर। जब हमने goodwill वैल्यूएशन करनी, मान लो आपने किसी का बिजनेस बाय करना है, आपने उसकी goodwill की वैल्यूएशन करनी है, तो आप कौन कौन से फैक्टर्स माइंड में रखोगे? तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है earning capacity of the business, कि जो वो बिजनेस की अर्निंग कैपेसिटी क्या है, पहले तो प्रेजेंट क्या है, फिर आपने ये देखना है कि जो आज की प्रेजेंट उसकी अर्निंग कैपेसिटी है क्या वो फ्यूचर में सेम रहेगी या अर्निंग कैपेसिटी फ्यूचर में बढ़ेगी या कम होगी। अब ये कैसे पता चलेगा? ये हमें पता चलेगा नेचर ऑफ गुड्स से। अब किस जो है गुड्स, किस तरह के गुड्स में वो बिजनेस डील कर रहा है। अगर वो डील कर रहा है किन आर्टिकल्स में, डेली यूज के आर्टिकल्स में, तो उसके प्रॉफिट जो है वो कांस्टेंट रहेंगे, हो सकता है बढ़ जाए, ठीक है ना। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरह की चीज़ों में डील कर रहे हो। सेकंड, जो बिजनेस है वो मोनोपोली है, ठीक है, या उसके बहुत ज़्यादा वेंडर्स हैं। अगर वो मोनोपोली है तो goodwill स्टेबल रहेगी या बढ़ेगी। अगर उसके कॉम्पिटिटर्स हैं तो डिपेंड करता है कि कॉम्पिटिटर्स कैसे हैं।
देन उसका नाम चल रहा है मार्केट में, देन कितना रिस्क उसमें है, जितना रिस्क ज़्यादा होगा उतने प्रॉफिट ज़्यादा होंगे। लोकेशन पे भी डिपेंड करता है, अगर लोकेशन अच्छी है, ठीक है ना, जहाँ पे अच्छे अच्छे ऑलरेडी बिजनेस चल रहे हैं, शॉप्स चल रही हैं, देन goodwill ज़्यादा होगी। देन ट्रेडमार्क, पेटेंट, कॉपीराइट क्या है, असेस टू सप्लाईज, आप इजीली मतलब जो है गुड्स की सप्लाई कर पा रहे हो, ठीक है। मैनेजमेंट कितनी को स्किल है, अगर मैनेजमेंट बहुत अच्छी है देन goodwill ज़्यादा होगी। आपके पास कॉन्ट्रैक्ट्स कितने हैं, अगर बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स आ रहे हैं day by day, it means कि goodwill ज़्यादा होगी। फ्यूचर में कंपटीशन बढ़ सकता है या कम हो सकता है, ठीक है। देन मनी मार्केट कंडीशंस क्या है, ठीक है। पॉलिटिकल कंडीशंस भी goodwill को इफेक्ट करती हैं। गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ क्या है रिगार्डिंग बिजनेस इंडस्ट्री, प्रॉफिट्स का ट्रेंड आपका क्या है, डे बाय डे बढ़ रहा है, कम हो रहा है, कितनी कैपिटल चाहिए, ठीक है जी। तो अगर वो कहता है कि दो बिजनेस यूनिट्स हैं, उनका प्रॉफिट सेम है, कैपिटल भी सेम, ठीक है, then business unit with lesser amount requirement will enjoy more goodwill, हो सकता है उसको ज़्यादा goodwill हो। रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे कितना खर्चा हो रहा है, एडवर्टाइजमेंट आप किस तरह की कर रहे हो, आपका जो प्रोडक्ट है उसकी पॉपुलैरिटी कितनी है, आपकी कितनी अमाउंट ऑफ कैपिटल है, ठीक है जी। तो goodwill की तभी वैल्यूएशन होगी अगर उसे हम क्या कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मैंने पहले भी बताया आपको, जैसे एक डॉक्टर की, एक सर्जन की जो स्किल्स है, एक बैरिस्टर की जो स्किल्स है, एक टीचर की जो स्किल्स है, उसे हम ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, तो उसकी वैल्यूएशन करनी भी मुश्किल हो जाती है, ठीक है। तो देन फ्यूचर टैक्सेशन लाइबिलिटी क्या होगी, जैसे हमने फ्यूचर अर्निंग के बारे में सोचना है उसी तरह से टैक्सेशन लाइबिलिटी का भी सोचना है। मेथड ऑफ वैल्यूएशन जो है वो हम नेक्स्ट video में करेंगे, ठीक है जी। तो video अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में किसी तरह की क्वेरीज हैं, डाउट्स हैं, ठीक है, तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। और जो आपने कांटेक्ट करना है सिक्स पी एम के बाद कर सकते हैं, ठीक है जी। हमेशा खुश रहें। थैंक।